नमस्कार दोस्तों, कल के वीडियो में हमने आपको बताया था कि एमपी में पीजी एडमिशन लेने वाले के लिए क्या-क्या रूल्स और रेगुलेशन है, कौन-कौन उसमें एलिजिबल है, क्या उनका फ़ी स्ट्रक्चर है और ऐसे भी लगभग सभी बातों की जानकारी हमने कल आपको दी थी। आज हम आपको बता रहे हैं कि जब आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उसके क्या-क्या स्टेप्स हैं। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए आपको सबसे पहले Ayush dot M P online dot G O V dot in पर जाकर अपने को काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा। इसके बाद जब आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो आपके सामने जो है ये वेब पेज खुल के आएगा। यह पेज खुल के आएगा जहां पे आप तीन ऑप्शंस देख रहे हैं। इसमें आपको बीच वाले ऑप्शन में जाना है जहां पे लिखा है Ayush Ayurveda PG counselling 2020। जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये वाला पेज खुल के आएगा, MP state Ayush Ayurveda PG counselling के लिए। इसमें आपको दो ऑप्शन दिखेंगे। पहला है MP state Ayush Ayurveda PG registration for counselling, जो कि 10 दिसंबर से शुरू होगा और 20 दिसंबर तक चलेगा। और जो दूसरा है रिप्रिंट रजिस्ट्रेशन रिसिप्ट। तो इसमें आपको पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है काउंसलिंग के लिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल के आएगा, जिसमें आपको ऑल इंडिया का जो आई आई पी जी टी का रोल नंबर है उसको फिलअप करना है, date of birth fill up करना है और मोबाइल नंबर करना है। साथ में लास्ट में एक कैप्चा फिल करना है। इसके बाद जब आप क्लिक करेंगे सेंड ओटीपी पे तो एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आएगा। ओटीपी नंबर आने के बाद आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है ओटीपी नंबर और फिलअप करने के बाद प्रोसीड करना है। जब आप ओटीपी इंटर कर देंगे तो आपके पास एक काफ़ी बड़ा सा फॉर्म खुल के आएगा जिसमें आपको बहुत सी जानकारियाँ भरनी है। इसमें आपको जेंडर, मदर फादर्स का नेम, डोमिसाइल आपका एमपी का है या नहीं है, कैटेगरी कौन सी है, साथ में आपके मार्क्स कितने हैं, उसके बाद डोमिसाइल का सर्टिफिकेट कहाँ से आपने प्राप्त किया है, फिर बीएमएस के बारे में आएगा कि आपने बीएमएस कहाँ से पास किया है, कितने मार्क्स थे, रोल नंबर क्या था, स्टेट में आपका रजिस्ट्रेशन है या नहीं है, आपका परमानेंट एड्रेस और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का एड्रेस आप किस सेंटर पे कराना चाहेंगे, ये सारी चीज़ें भरनी है। साथ में आपको मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आपको एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो इसमें अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद सेव डाटा पे क्लिक करना है। जब आप डाटा सेव कर लेंगे तो आपके सामने फिर ये आएगा, data is saved successfully, please click on proceed to payment for registration to complete the registration process.
तो डाटा फिलअप करने के बाद जब सेव कर लेंगे तो देखिए नीचे ऑप्शन आ रहा है proceed to payment for registration. तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप पेमेंट गेटवे पे चले जाएंगे। पेमेंट के लिए आपके पास इतने ऑप्शंस दिखेंगे। पहला है नेट बैंकिंग, दूसरा है डेबिट, I M P S, U P I या वैलेट। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप इसमें से किसी को भी सेलेक्ट करके आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद फाइनली जो है आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और ऐसा फॉर्म आपके पास आएगा। इसको आपको प्रिंट करके रख लेना है और इसी के आधार पे आपकी काउंसलिंग होगी। यहाँ पे चार्जेस देख सकते हैं, पोर्टल चार्जेस फिफ्टी रुपीज़ और टोटल फ़ी वन फिफ्टी, यानी इसके लिए टोटल डेढ़ सौ रुपये आपको जमा करने हैं। तो ये था ब्रीफ में कि आप जो है एमपी स्टेट में रजिस्ट्रेशन कैसे कराएंगे और क्या-क्या इसके स्टेप्स हैं। इस वीडियो को आप अधिक से अधिक शेयर कीजिए जिससे कि और भी लोगों को इसका लाभ मिल सके। सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।